हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज हम बनाने वाले हैं गवार फली की रेसिपी इसे हम सुकी नहीं बनाएंगे इसे करी स्टाइल में बनाएंगे ताकि हम इसे राइस के साथ रोटी के साथ इन्जॉय कर सकते हैं बहुत ही हिल्दी और बहुत ही टेस्टी बनती है छलो हम स्टाट करते हैं जबसे मैं यहा पे मैंने गवार फली को साफ करके लिए है इसे अच्छे से वाश कर देंगे ताकि misses निकाल के जाए इसे मैं एक-एक हमेंuman इस तरह से टुक़ड़े टुकड़े में साफ कर लिए है अब यहा पे अच्छे तरह से वाश कर लिए है और एक टीस्पून जेरा अड़ कर देंगे यहापे कुछ कड़ी पत्ता डाल दिया है मैंने कड़ी पत्ते के वज़े से उसका फ्लेवर बहुत बढ़ी आता है मैंने यह लसुन की तीन चार कलिया लिए जिस्ट इसको दबा के मैंने इसी तरह से हम इसमें ऐड़ कर देंगे अब मैंने यहापे एक चुटकी हिंग लिया है इसे भी ऐड़ कर देंगे अब लसुन को अच्छी तरह से कुक कर देंगे इसे ब्राउन होने तक अच्छी तरह से कुक कर देंगे ताकि लसन का अच्छा सा फ्लेवर इस में उतर के आयं या पर नमक can releve नमक humming डाब करके लिए इसे का अच्छे से मिक्स कर देंगे यहापर मैंने दणिया पाउडर एक ती स्पून 12 ऌर जीरा पाउडर एड़ किया है, यहाँ पर मैंने 2 teaspoon homemade काला मसाला एड़ किया है, मैंने, इसके बज़े से color और taste बहुत ही बढ़ी आता है, यह तेल भी बहुत बढ़ी आता है सबजी के उपर इससे, इसे अच्छे से mix कर देंगे, आप देख सकते हैं, यह अच्छे से तेल भी छोड़ने लगा है अभी, अब इस stage में हम इसमें गरम पानी आड़ कर देंगे, हमें गरम पानी आड़ करना है, ताकि इसका color बिलकुल भी न जाए, आप देख सकते हैं, इसका color वैसा का वैसा ही है, अब इससे हम एक अच्छे सा उबालाने तक इस तरह से cook करेंगे, आप देख सकते हैं, य इस stage में हम यहापे मूम फली का crush आड़ कर रहा हूँ, मूम फली को roast किया है मैंने और mix ही में इसको अच्छे से पिस लेंगे, और इसलिए में एड़ कर देंगे, इसकी बज़े से इसको गाड़ा पनाता है सबजी को और taste भी बहुत बढ़ी आता है, अब यहापे हम इसको एक पाच मिनिट के लिए कुक करेंगे, पाच मिनिट हो चुक है, इसे कुक होने के लिए पाच मिनिट लगते हैं, बहुत जल्दी कुक हो जाती है सबजी, अब यहापे चेक कर देंगे हम, अब देख सकते हैं गवार हाथ से टूट रहा है, तो हमारी बिलकुल रिडि हो च गवरफली के सब्जी जी हम दकटवा धन्याअड कर देंगे इसमें आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कलर आगाया इसको बहुत ही बढ़िया डेश्ट आइसका भीसे हम ट्रांस्पर कर लेते बाऊल में आप इसे राइस के साथ रोटी के साथ enjoy कर सकते हैं बहुत ही tasty recipe है आपको ये recipe कैसे लगी प्लीज comment box में बताइए और आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो like और subscribe ज़रूर कर देना